बच्चों, इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे class 8 hindi से chapter 7, जिसका शीर्षक है क्या निराश हुआ जाए। इस वीडियो में सबसे पहले पाठ का सारांश जानेंगे, उसके बाद कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। ये CBSE पाठ्यक्रम पर आधारित है जो NCERT book से लिया गया है। बच्चों, इस पाठ में लेखक Hajaaree prasaad dvivedee जी द्वारा लिखित Kya Nirash Hua Jaye एक श्रेष्ठ निबंध है। इस पाठ के द्वारा लेखक देश में upajee saamaajik buraiyon के साथ-साथ achchhaiyon को भी उजागर करने के लिए कहते हैं। वे कहते हैं, samaachaar patron को padhakar lagata hai कि sachchaee aur eemaanadaaree khatm ho gaee hai. aaj aadamee gunee kam aur doshee adhik dikh raha hai. aaj logo kee sachchaee se aastha digane lagi hai. लेखक कहते हैं कि lobh, moh, kaam-krodh aadi को shaktimaan kar haar nahin maananee chaahie, balki unaka dat kar saamana karana chaahie. वे आगे कहते हैं कि हमें किसी के haath की kathputalee nahin banana chaahie. kaanoon aur dharm alag-alag hain, parantu kuchh log kaanoon को dharm se bada maanate hain. समाज में कुछ लोग ऐसे हैं जो बुराई को रस लेकर बताते हैं। बुराई में रस लेना बुरी बात है। लेखक के अनुसार sachchaee आज भी दुनिया में है। इसके कई उदाहरण उन्होंने पाठ में दिया है। लेखक आज के समय में फैले हुए डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार से बहुत दुखी हैं। बच्चों, इस पाठ में लेखक आगे बताते हैं कि आजकल का समाचार पत्र आदमी को आदमी पर विश्वास करने से रोकता है। लेखक के अनुसार जिस स्वतंत्र भारत का स्वप्न गांधी जी, तिलक, टैगोर ने देखा था, ये भारत अब उनके सपनों का भारत नहीं रहा। आज के समय में ईमानदारी से कमाने वाले भूखे रह रहे हैं और धोखाधड़ी करने वाले राज कर रहे हैं। लेखक के अनुसार भारतीय हमेशा ही संतोषी प्रवृत्ति के रहे हैं। वे आगे कहते हैं कि आम आदमी की मौलिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कानून बनाए गए हैं, किंतु आज लोग ईमानदार नहीं रहे। भारत में कानून को धर्म माना गया है, किंतु आज भी कानून से ऊंचा धर्म माना गया है। शायद इसीलिए आज भी लोगों में ईमानदारी sachchaee है। लेखक को यह सोचकर अच्छा लगता है कि अभी भी लोगों में इंसानियत बाकी है। उदाहरण के लिए बेबस और रेलवे स्टेशन पर हुई घटनाएं की बात बताते हैं। इन उदाहरणों से लेखक के मन में आशा की किरण जगती है और वे कहते हैं कि अभी निराश नहीं हुआ जा सकता। लेखक ने टैगोर की एक प्रार्थना गीत का उदाहरण देकर कहा है कि जिस प्रकार उन्होंने भगवान से प्रार्थना की थी कि चाहे जितनी विपत्ति आए वे भगवान में ध्यान लगाए रखेंगे, लेखक को भी विश्वास है कि एक दिन भारत इन्हीं गुणों के बल पर वैसा ही भारत बन जाएगा जैसे वो चाहते हैं। अतः अब निराश ना हुआ जाए। जब भी लेखक समाचार patron को पढ़ते हैं उनका मन उदास हो जाता है, क्योंकि samaachaar patron में चलबाजी, डकैती, चोरी, चोरी से सीमा पर माल ले जाने की क्रिया की खबरें छपती हैं। इस तरह के कर्म बहुत अधिक बढ़ गए हैं। अनैतिक आचरण, बुरा आचरण समाज में चारों तरफ फैला हुआ है। samaachaar patra खोलकर देखिए तो आप इन सभी का जिक्र पाएंगे। मानो ऐसा लगता है कि चारों ओर बुराइयां ही बुराइयां हैं, अच्छाई का कोई नाम ही नहीं है। एक दूसरे को गलत ठहराना नजर आता है। ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया है, सिर्फ बुराई ही बची है। हर व्यक्ति kaanoon को अपने हाथ में लेकर बेईमानी और भ्रष्टाचार कर रहा है। हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है। जो जितने ही ऊंचे पद पर है उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए जाते हैं। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता। बच्चों, अब हम इस चैप्टर के कुछ परीक्षा की प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। पहला प्रश्न है, लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वो निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है? तो इसका आंसर है, लेखक ने अपने व्यक्तिगत अनुभव का वर्णन करते हुए कहा है कि उन्होंने भी धोखा खाया है, पर उनका मानना है कि अगर वे इन धोखों को याद रखेंगे तो उसके लिए विश्वास करना बेहद कष्टकारी होगा और इसके साथ-साथ वे उन लोगों पर उंगली उठाएंगे जो आज भी eemaanadaaree और मनुष्यता के सजीव उदाहरण है। यही लेखक का आशावादी होना उजागर होता है और उन्हीं लोगों का सम्मान करते हुए उनकी अपेक्षा नहीं करना चाहते जिन्होंने कठिन समय में उनकी मदद की है। इस कारण वो अभी भी निराश नहीं है। सेकंड प्रश्न है, दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? उसका आंसर है, दोषों का पर्दाफाश करना तब बुरा रूप ले सकता है जब हम किसी के आचरण के गलत पक्ष को उद्घाटित करके उसमें रस लेते हैं। हम ये नहीं समझते कि बुराई समान रूप से हम सब में विद्यमान है। ये भूलकर हम किसी की बुराई में रस लेना आरंभ कर देते हैं और अपना मनोरंजन करने लग जाते हैं। हमें करना चाहिए, बल्कि उनकी अच्छाई को भी सराहना करना चाहिए।
थर्ड प्रश्न है, लेखक ने लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए क्यों रखा होगा? क्या आप इससे भी बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं? तो इसका आंसर है, लेखक ने इस लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए उचित रखा है, क्योंकि यह उस सत्य को उजागर करता है जो हम अपने आसपास घटते देखते रहते हैं। अगर हम एक दो बार धोखा खाने पर यह सोचते रहे कि इस संसार में ईमानदार लोगों की कमी हो गई है तो यह सही नहीं होगा। आज भी ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने अपनी ईमानदारी को बरकरार रखा है। लेखक ने इसी आधार पर लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए रखा है। यही कारण है कि लेखक कहते हैं कि ठगा मैं भी गया हूँ, धोखा मैंने भी खाया है, परंतु ऐसी घटनाएं भी मिल जाती है जब लोगों ने अकारण ही सहायता भी की है, जिससे मैं अपने को ढाढ़स देता हूँ। यदि लेख का शीर्षक उजाले की ओर होता तो शायद लेखक की बात को और बल मिलता। अब हम कुछ रोचक बातें जानेंगे। बच्चों, दो शब्दों के मिलने से समास बनता है। समास का एक प्रकार है द्वंद्व समास। इसमें दोनों शब्द प्रधान होते हैं। जब दोनों भाग प्रधान होंगे तो एक दूसरे में द्वंद्व यानी स्पर्धा होड़ की संभावना होती है। कोई किसी से पीछे रहना नहीं चाहता। जैसे चरम और परम बराबर चरम परम, भीरु और बेबस मतलब बराबर मतलब भीरु बेबस, दिन और रात बराबर दिन रात। यहाँ पर और हटाकर हम शब्दों को डैश लगाकर भी योजक चिन्ह बना सकते हैं। कभी-कभी एक साथ भी लिखा जाता है। अब हम द्वंद्व समास के बारह उदाहरण यहाँ पर देखेंगे। तो पहला है, ये सब उदाहरण में पहला है सुख और दुख, यहाँ इसमें और हटाकर डैश लगा के बनाया गया है सुख और दुख। सेकेंड है भूख और प्यास, तो यहाँ पर और हटाकर डैश लगा के बनाया गया है भूख और प्यास। इसी तरह बाकी सभी समास यहाँ पे द्वंद्व समास बनाए गए हैं। तो थर्ड है हंसना और रोना बराबर हंसना रोना, आते और जाते बराबर आते जाते। फाइव है राजा और रानी बराबर राजा और रानी। सिक्स है चाचा और चाची बराबर चाचा और चाची। सेवन है सच्चा और झूठा, तो इसके बराबर है सच्चा और झूठा। एट है पाना और खोना, तो इसका बराबर है पाना और खोना। नाइन है पाप और पुण्य, तो इसके बराबर है पाप और पुण्य। टेन है स्त्री और पुरुष बराबर स्त्री और पुरुष। इलेवन है राम और सीता बराबर है राम सीता। ट्वेल्व है आना और जाना बराबर है आना और जाना, मतलब आना। ट्वेल्व है आना और जाना तो बराबर है आना जाना।
प्रश्न है कि पाठ से तीन प्रकार के संज्ञा का उदाहरण खोज के लिखिए। तो इसका आंसर है, पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, सेकंड है जातिवाचक संज्ञा, थर्ड है भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है रविंद्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय, तिलक, महात्मा गांधी इत्यादि। जातिवाचक संज्ञा है बस, यात्री, मनुष्य, ड्राइवर, कंडक्टर, हिंदू, मुस्लिम, आर्य, द्रविड़, पति, पत्नी इत्यादि। भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है ईमानदारी, सच्चाई, झूठ, चोर, डकैत इत्यादि।